नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the GS platform YouTube channel में। तो देखिए, आज आपके लिए मास्टर वीडियो की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए इसका पार्ट फोर मैंने यहाँ पर डिस्कशन करने का प्रयास किया है। तो देखिए, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमारे इस channel the GS platform YouTube channel को इस तरह के आइकन पर प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, मास्टर वीडियो नंबर फोर। देखिए, मास्टर वीडियो है क्या? देखिए, जो भी हम आपको हर दो दिन में करंट अफेयर देते हैं, इसके अलावा भी कुछ ऐसे क्वेश्चन बच जाते हैं या कुछ पिछले समय के कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण हैं और जिनको पिछली वीडियोस में शामिल नहीं किया जा सका किसी कारण से, तो ऐसे प्रश्नों को यहाँ पर मास्टर वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। तो ये मास्टर वीडियो नंबर फोर है, इससे पहले तीन वीडियो में बना चुका हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे हम कवर करते हैं। और देखिए, करंट अफेयर का मेरा उद्देश्य भी यही है कि किसी ना किसी तरह से, चाहे कोई भी तरीका हो, करंट अफेयर में अच्छा आपको स्कोर कराना है। और जैसे तीस नंबर का जो आएगा उसमें तीस में कम से कम उनतीस या अट्ठाईस नंबर का तो कम से कम होना ही चाहिए, जिससे कि अच्छी तरह से स्कोरिंग हो सके। क्योंकि करंट अफेयर अपने हाथ में है, दो तीन महीने पहले की करंट अफेयर को मजबूत रखेंगे तो निश्चित रूप से इसमें इतने अंक मिल सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। और रही बात बाल विकास, शिक्षण कौशल, जीवन कौशल या सूचना तकनीकी, ये ऐसे सब्जेक्ट हैं जो हमारे हम लोगों के हाथ की पकड़ में नहीं है, क्योंकि पता नहीं कहाँ से क्वेश्चन आएगा, लेकिन फिर भी उसके लिए प्रयास करते रहना चाहिए। लेकिन करंट अफेयर की सीरीज को चलो आगे बढ़ाते हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भारत का कौन सा स्थान मिला है? तो देखिए, सौवां स्थान मिला है भारत को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, यानी बिजनेस के करने के लिए भारत किस तरह का देश है, तो सबसे अच्छा देश तो न्यूजीलैंड है, लेकिन सौवें नंबर पर भारत का स्थान आता है। उसी प्रकार दूसरा क्वेश्चन है कि ease of doing business ranking में शीर्ष देश कौन सा है? तो देखिए, इसमें शीर्ष देश न्यूजीलैंड है, अर्थात न्यूजीलैंड एक ऐसा देश है जहां पर बिजनेस करना बहुत ही आसान है। तो देखिए, यहाँ पे दो क्वेश्चन डिस्कस हो चुके हैं। अगला क्वेश्चन आपका है, राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2017 किसने वितरित किए? तो देखिए, इसका आंसर है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रीय बाल पुरस्कार वितरित किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, UNESCO Asia Pacific award for the merit 2017 किसे मिला? तो देखिए, इसका आंसर है श्रीरंगम। श्रीरंगम एक जगह का नाम है, यानी तमिलनाडु में है। तो श्रीरंगम के श्री रंगा स्वामी मंदिर को, देखिए जो श्री रंगा स्वामी मंदिर है, यहाँ पर इस मंदिर को यूनेस्को द्वारा Asia Pacific award for the merit दिया गया है। ठीक है, इस चीज को आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है आपका, देखिए सामाजिक न्याय के लिए, सामाजिक न्याय के लिए मदर टेरेसा अवार्ड 2017 किसे मिला? तो देखिए United Nation High Commission for Refugee, United Nations High Commission for Refugee एक संस्था है, इसको मिला हुआ है मदर टेरेसा अवार्ड 2017। ठीक है, तो बस ध्यान रखेंगे इस चीज को। नेक्स्ट आपका है Tata literature, Tata literature live life time achievement award किसे मिला? तो देखिए प्रसिद्ध अभिनेता गिरीश कर्नाड को, गिरीश कर्नाड को Tata literature live life time achievement पुरस्कार मिला हुआ है। तो यहाँ पर देखिए इस वीडियो में काफ़ी मैंने पुरस्कारों का डिस्कशन किया है, कौन सी अवार्ड किसे मिले हुए हैं, तो इन चीज़ों को बस कवर करके रखिए आप। नेक्स्ट है आपका जमनालाल बजाज पुरस्कार 2017 किसे मिला? तो देखिए ये तीन इन व्यक्तियों को मिला है। रचनात्मक कार्यों हेतु शशि त्यागी को मिला हुआ है। ग्रामीण विकास के लिए जन स्वास्थ्य सहयोग एक संस्था है, इसे मिला है। और महिला एवं बाल बाल विकास या बाल कल्याण के लिए प्रवीण नायर को मिला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हृदयनाथ मंगेशकर अवार्ड टू थाउजेंड सेवनटीन किसे मिला है? तो देखिए जावेद अख्तर को ये पुरस्कार मिला हुआ है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका है आसियान शिखर सम्मेलन 2017 कहाँ आयोजित हुआ? तो देखिए फिलीपींस की राजधानी मनीला में आसियान शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ था, जिसमें भारत की तरफ से भारत के प्रधानमंत्री भाग लेने के लिए गए थे। ठीक, तो ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आसियान शिखर सम्मेलन। अगला क्वेश्चन आपका है कि केंद्र सरकार के नवगठित पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे चुना गया? तो देखिए केंद्र सरकार के पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष एन के सिंह को चुना गया है। पंद्रहवां वित्त आयोग जो है 2020 से कार्य करने लगेगा, एक अप्रैल से लेकर। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखेंगे, इसके वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह। अगला क्वेश्चन आपका है कि एक वर्ष में दस शतक लगाने वाले दुनिया के पहले कप्तान कोहली ने दसवां शतक किसके खिलाफ लगाया? तो देखिए श्रीलंका के खिलाफ लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है, तो इसरो, इसरो ने वर्ष 2019 में शुरू किए जाने वाले पहले सोलर मिशन, देखिए यहाँ पे है शब्द सोलर मिशन का क्या नाम रखा? तो देखिए Aditya L first, Aditya L एक उसका नाम रखा है। यानी इसरो 2019 में एक सोलर मिशन शुरू करेगा, उसका क्या नाम है? आदित्य एल एक। तो देखिए जिस प्रकार से हमने आपको करंट अफेयर के सभी वीडियो से मैं आपको अवगत कराता रहा हूँ, करंट अफेयर की कोई भी क्वेश्चन आपसे ना बच पाए, इस वजह से मैं ये मास्टर वीडियो प्रोग्राम शुरू किया है मैंने। रेगुलर बेसिस पर आपको हर दो दिन में या हर तीन दिन में, वैसे दो दिन की कोशिश की जाती है कि हर तीन दिन में आपको वीडियो मिलती रहती है, जो कि दो तीन दिन में करंट अफेयर बनती है। लेकिन इसके अलावा मैं जो भी वीडियो दे रहा हूँ, जैसे मास्टर वीडियो की चौथी वीडियो है, आगे आने वाली वीडियो में पांचवी वीडियो भी मिल सकती है, तो इन वीडियो में जो क्वेश्चन आपको मिलते हैं तो उन क्वेश्चनों को भी आप अच्छी तरह से तैयार कर लेंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन भी कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत ही अधिक महत्व रखते हैं और इनके भी आने की पूरी पूरी संभावना है। मास्टर वीडियो प्रोग्राम का सीधा सा उद्देश्य यही है कि कोई भी प्रश्न बचना नहीं चाहिए। तो ठीक है, कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा, कि आपको इस सीरीज़ को और भी आगे ही बढ़ाया जाए। तो वीडियो को अंत करने से पहले मैं आपको यही बताऊंगा आप कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।